Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। JPSC PT GS paper 1 की क्लासेस में स्वागत है। और आज साथियों संडे है, संडे को सुपर संडे में बनाना है और इसलिए एवरी संडे जैसा कहा था current affairs की क्लासेस होगी, तो current affairs की क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लासेस को। Current affairs, ये current affairs आपका इंडिया एंड वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में है। एट ए एम को फिर से current affairs होगा, वो झारखंड के कॉन्टेक्स्ट में होगा। तो अभी GS Paper 1 जिसमें आपको इंडिया और वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में current affairs को देखना होता है। तो चलिए इंडिया एंड वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में current affairs को हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला, पहला प्रश्न आपके सामने रेडी है। 30 जनवरी 2024 को Rumosa orange festival, Rumosa orange festival का आयोजन किया गया। कहाँ किया गया है ना? 30 जनवरी 2024 को रुमोसा ऑरेंज फेस्टिवल, ये फोर्थ सेशन था इसका, चौथा, चौथी बार आयोजन किया गया। ये कहाँ किया गया था? तो ये किया गया था आपका नागालैंड में, है ना। कहाँ किया गया था? नागालैंड। तो आंसर हो गया नागालैंड। चलिए आगे बढ़ते हैं। 30 जनवरी 2024 को केंद्रीय कैबिनेट ने सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता किया है ना? किस देश के साथ समझौता किया है? तो ओमान के साथ। आगे बढ़ते हैं। 30 जनवरी 2024 को ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल अपना पहला ग्रैंड स्लैम किसने जीता? ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता 30 जनवरी 2024 को पुरुष एकल में? तो जॉनिक सिनर। ये कहाँ के हैं? इटली के हैं। और इन्होंने पहली बार जीता है ना, फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम इन्होंने ग्रैंड स्लैम जीता अपना। और यह है जॉनिक सिनर, इटली के टेनिस खिलाड़ी। चलिए आगे बढ़ते हैं। 30 जनवरी 2024 को किस देश ने बच्चों के लिए दुनिया का पहला नियमित टीका कार्यक्रम शुरू किया है? तो यह है कैमरून। वो देश कौन है? कैमरून। वहाँ पे टीका कार्यक्रम स्टार्ट नहीं हुआ था आज तक, पहली बार स्टार्ट हो रहा है, तो वो देश है कैमरून। चलिए आगे बढ़ते हैं। 29 जनवरी 2024 को किन दो देशों की सेनाओं के बीच संयुक्त अभ्यास, जिसका नाम दिया सदा तंसीक, राजस्थान में आयोजित किया गया? तो भारत और सऊदी अरब। याद रखिएगा, ये घुमा के पूछ सकता है कहाँ आयोजित किया गया सदा तंसीक, तो राजस्थान में किया गया। जगह आपका राजस्थान हो गया। और उस अभ्यास का नाम सदा तंसीक, और ये भारत और सऊदी अरब के बीच। चलिए आगे बढ़ते हैं। 29 जनवरी 2024 को 69वें फिल्म फेयर अवार्ड्स में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे दिया गया? विधु विनोद चोपड़ा, इसकी फिल्म ट्वेल्थ फेल के लिए। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला? विधु विनोद चोपड़ा को फिल्म ट्वेल्थ फेल के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। 30 जनवरी 2024 को आईसीसी ने किस देश के क्रिकेट बोर्ड से सस्पेंशन हटा दिया है ना, सस्पेंशन लगा दिया था, उसे 30 जनवरी 2024 को हटा दिया, तो श्रीलंका, श्रीलंका को हटा दिया। और यह क्रिकेट के लिए बहुत अच्छी खबर है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। 29 जनवरी 2024 को उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड्स में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किस फिल्म को मिला? जी हाँ, फिल्म ट्वेल्थ फेल को। और इसके डायरेक्टर कौन थे? विधु विनोद चोपड़ा, जिसे बेस्ट डायरेक्टर का भी अवार्ड मिला। आगे बढ़ते हैं। 29 जनवरी 2024 को उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड्स में best actor and best actress का अवार्ड किसे दिया गया ना? Best actor and best actress का अवार्ड किसे दिया गया? तो रणबीर कपूर को दिया गया फिल्म एनिमल के लिए बेस्ट एक्टर, और उसकी पत्नी आलिया भट्ट को दिया गया बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। 28 जनवरी 2024 को किस राज्य में थाई पूसम त्योहार मनाया गया? थाई पूसम त्योहार किस राज्य में मनाया गया? तो ये तमिलनाडु का है, है ना। 28 जनवरी 2024 को नीतीश कुमार ने कौन सी बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? तो नीतीश कुमार ने, जैसा आप अवगत होंगे कि महागठबंधन से इस्तीफा देकर वो एनडीए में चले गए और एनडीए में बीजेपी के साथ मिलकर उन्होंने फिर से सरकार बनाई है और शपथ ली है मुख्यमंत्री के रूप में। तो ये नौवीं बार उन्होंने शपथ ली है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 28 जनवरी 2024 को दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने? 28 जनवरी 2024 को दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने? ये है आपका बर्नार्ड अर्नोल्ट। यह भी दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं बर्नार्ड अर्नोल्ट। ये कहाँ के हैं? फ्रांस के। चलिए 28 जनवरी 2024 को हॉकी महिला वर्ल्ड कप, हॉकी महिला वर्ल्ड कप किसने जीता? 28 जनवरी को हॉकी महिला वर्ल्ड कप नीदरलैंड ने जीता। 27 जनवरी 2024 को किसने विश्व के प्रतिभाशाली छात्रों की सूची में पहला स्थान प्राप्त किया? तो प्रिशा चक्रवर्ती ने। ये कहाँ की है? इंडिया की है, लेकिन अमेरिका में रहती है ना, तो अमेरिकन इंडियन है ये, अमेरिकन इंडियन, भारतीय मूल की। 27 जनवरी 2024 को 3 ट्रिलियन बाजार पूंजीकरण पार करने वाला दुनिया की दूसरी कंपनी कौन बन गई? माइक्रोसॉफ्ट। कहाँ की है? अमेरिका। 27 जनवरी 2024 को किसे वायुसेना पदक से सम्मानित किया गया? निकिता मल्होत्रा को वायुसेना पदक से सम्मानित किया गया निकिता मल्होत्रा को। 27 जनवरी 2024 को यूनिकॉर्न बनाने वाली भारत की पहली एआई कंपनी कौन बनी? तो कृत्रिम। कौन बनी? कृत्रिम, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनी है ये। तो उसने क्या बनाया? यूनिकॉर्न। यूनिकॉर्न ये बन गई। 27 जनवरी 2024 यूनिकॉर्न बनने वाली भारत की पहली एआई कंपनी, यानी कि अब इसका ओहदा बढ़ गया, यूनिकॉर्न लेवल में चली गई। वो कंपनी का नाम क्या है? कृत्रिम। तो ऑल द बेस्ट इस कंपनी को आगे और भी एआई के क्षेत्र में नाम रोशन करे इंडिया का। 27 जनवरी 2024 को भारतीय सेना ने कहा इंडिया सेल्फी पॉइंट खोला है? भारतीय सेना ने, किसने खोला है? भारतीय सेना ने इंडिया सेल्फी पॉइंट, तो जम्मू कश्मीर में, ताकि वहाँ पर्यटन को बढ़ावा दिया जा सके, टूरिज्म बढ़े और जम्मू कश्मीर की पहचान है उसके टूरिज्म के लिए। 28 जनवरी 2024 को 75वें गणतंत्र दिवस पर किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि थे? तो इमैनुअल मैक्रॉन मुख्य अतिथि थे, जो कि फ्रांस के राष्ट्रपति हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। 26 जनवरी 2024 को गणतंत्र दिवस परेड का नेतृत्व किसने किया? तो भावनेश कुमार ने नेतृत्व किया था। 26 जनवरी 2024 को किस देश में पहली बार नाइट्रोजन गैस से सजाए मौत दी गई? जी हाँ, अमेरिका में पहली बार नाइट्रोजन गैस से सजा मौत दी गई है। फांसी वगैरह तो चलिए अब चेंजिंग हो गया है ना, उसका अब तरीका, अब नाइट्रोजन गैस से भी मौत की सजा दी जा रही है। 26 जनवरी 2024 को बीएसएफ के किस जवान को मरणोपरांत राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया गया? शिशुपाल सिंह और सांवल राम विष्णु। शिशुपाल सिंह और सांवल राम विष्णु को राष्ट्रपति पदक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 26 जनवरी 2024 को आईसीसी ने किस खिलाड़ी को one day cricket of the year चुना है? One day cricketer of the year चुना है किसे? विराट कोहली, किंग कोहली को चुना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 26 जनवरी 2024 को भारत, भारत, फ्रांस और किस देश ने अरब सागर के ऊपर डेजर्ट नाइट हवाई अभ्यास किया? भारत, फ्रांस और किस देश ने डेजर्ट नाइट हवाई अभ्यास किया? तो भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात यूएई तीनों ने मिलकर अरब सागर के ऊपर अभ्यास किया था। चलिए, किस राज्य के मयूरभंज में दुनिया की पहली मेलानिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित की गई? मयूरभंज कहाँ है? उड़ीसा में। तो आंसर आपका क्या होगा? उड़ीसा ही होगा। मेलानिस्टिक टाइगर सफारी उड़ीसा में। चलिए, 25 जनवरी 2024 को किसे प्रतिष्ठित freedom of the city of London पुरस्कार मिला? अजीत मिश्रा को। Freedom of the city of London पुरस्कार किसे मिला? अजीत मिश्रा को। 25 जनवरी 2024 के सूचना अनुसार भारत किस देश को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों का निर्यात करेगा? ब्रह्मोस मिसाइलों का भारत क्या करेगा? निर्यात करेगा। वो देश कौन है? फिलीपींस। यानी रक्षा के क्षेत्र में भी भारत अब पहले आयातक देश था, अब निर्यातक देश भी बनने की ओर अग्रसर हो गया है। तो ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का निर्यात करेगा फिलीपींस को। चलिए आगे बढ़ते हैं। 25 जनवरी 2024 को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया? 25 जनवरी 2024 को किस राज्य का अभी हाल ही में स्थापना दिवस मनाया गया? तो हिमाचल प्रदेश। इसकी स्थापना कब हुई थी?
1971 में। 25 जनवरी 1971 में इसकी स्थापना हुई थी, इसीलिए इसकी स्थापना दिवस मनाया गया अभी हाल ही में। चलिए आगे बढ़ते हैं। 25 जनवरी 2024 को सीनियर यूरो क्यू स्कूल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? 25 जनवरी 2024 को सीनियर यूरो क्यू स्कूल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? ज्योति रांधवा। 25 जनवरी 2024 को देश की सर्वश्रेष्ठ जूनियर वीमेन्स क्रिकेट प्लेयर कौन बनी? 25 जनवरी 2024 को देश की सर्वश्रेष्ठ जूनियर वीमेन्स क्रिकेट प्लेयर कौन बनी? सौम्या तिवारी। आगे बढ़ते हैं। सऊदी अरब अपना पहला अल्कोहल स्टोर कहाँ खोलने वाला है? रियाद में। किस राज्य के मोनपा हैंडमेड कागज को जीआई टैग मिला है? अभी जीआई टैग मिला है इसे आपका किसको? मोनपा हैंडमेड कागज को। तो जीआई टैग मिला है, ये कहाँ का है? अरुणाचल प्रदेश। मोनपा हैंडमेड कागज को जीआई टैग मिला है जो कि अरुणाचल प्रदेश का है। आगे बढ़ते हैं। 24 जनवरी 2024 को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया? तो उत्तर प्रदेश का, क्योंकि उत्तर प्रदेश की स्थापना हुई थी कब? 24 जनवरी 1950 को। तो इसकी स्थापना दिवस अभी हाल ही में मनाई गई है। 24 जनवरी 2024 को किसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 के लिए चुना गया है? आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 के लिए किसे चुना गया है? 60 पैराशूट फील्ड अस्पताल उत्तर प्रदेश को। जिस प्रकार उन्हें आपदा में काम किया उसको देखते हुए इसे अवार्ड मिला है 60 पैराशूट फील्ड अस्पताल उत्तर प्रदेश को। 24 जनवरी 2024 को किस देश की सरकार ने 22 जनवरी को अयोध्या राम दिवस घोषित किया है? अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हुई थी 22 जनवरी को। इसी के महत्व को देखते हुए वहाँ के हिंदुओं को वहाँ की सरकार अपने पक्ष में वोट बैंक बढ़ाने के लिए उन्होंने ये काम किया है। 22 जनवरी को अयोध्या राम दिवस घोषित किया है कनाडा की सरकार ने। अभी कनाडा और भारत का संबंध अच्छा नहीं चल रहा था, कुछ दिनों से नहीं चल रहा है, एक तरह से भारत को इम्प्रेस करने का प्रयास किया है। अयोध्या में बनने वाली मस्जिद का नाम बदलकर क्या रखा गया है? जैसा आपको पता होगा अयोध्या में एक मस्जिद भी बननी है, उसका नाम बदलकर कर दिया है मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला। आगे बढ़ते हैं। 24 जनवरी 2024 को किस राज्य के मास्टर अवनीश को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार मिला? प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार मिला है मध्य प्रदेश के मास्टर अवनीश को, मध्य प्रदेश के हैं वो। 24 जनवरी 2024 को ऑस्कर 2024 के लिए नॉमिनेट हुई film to kill a tiger का निर्देशन किसने किया है? निशा पाहुजा ने। भारत की फिल्म जिसे कि नॉमिनेट किए किया गया है अभी फिलहाल ऑस्कर के लिए, वो है निशा पाहुजा के डायरेक्शन में बनी है, निशा पाहुजा।
24 जनवरी 2024 को देश भर में कितने करोड़ छतों पर सोलर रफ सोलर रूफटॉप लगाने के लिए प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना शुरू की गई है? तो प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना शुरू की गई है, जिसके माध्यम से सोलर एनर्जी को बढ़ावा देना है इंडिया में और घरों पर सोलर रूफ टॉप लगाया जाएगा। तो इसके कितने घरों में लगाने की योजना है? फर्स्ट फेज में एक करोड़ ना, एक करोड़ घरों पर प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के तहत सोलर रूफ टॉप छत पर लगाया जाएगा ताकि सोलर एनर्जी को बढ़ावा मिले और भारत कह सकते हैं विद्युत में जो क्राइसिस होता है उसकी कमी से निजात पाए और पर्यावरण के लिए भी अनुकूल एनर्जी का उपयोग करें। 24 जनवरी 2024 को केंद्र सरकार ने बहुभाषी शिक्षा के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? अनुवादनी। अनुवादनी ऐप लॉन्च किया बहुभाषी शिक्षा के लिए। तो ये था साथियों आज का 40 current affairs आप सभी के लिए। इस तरह आपको संडे को, एवरी संडे को current affairs की क्लासेस मिलेगी। तो JPSC PT GS paper one और पेपर टू की क्लासेस करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़कर क्लासेस कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। और क्लासेस एवरी मॉर्निंग सेवन A M को पेपर वन की और एट ए एम को पेपर टू की क्लासेस चलती हैं, जिससे आप ज्वाइन कर सकते हैं। बस आपको कोई फीस, कोई पेमेंट नहीं लगेगा, बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लें और एवरी डे क्लासेस अपलोड होते ही आप तक नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप क्लासेस को देख पाएंगे। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1.